बाईस। नाजुक बॉन्ड्स। Episode बाईस। नाजुक बॉन्ड्स। एक best online earning लकी प्रॉमिस कहानी। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार के वकालत के प्रयास जारी रहे, उन्होंने प्रणालीगत परिवर्तन लाने और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए सभी क्षेत्रों में सहयोग और साझेदारी को बढ़ावा देने के महत्व को तेजी से पहचाना। उन्होंने सक्रिय रूप से अपनी शक्तियों और संसाधनों का लाभ उठाने के लिए सरकारों, व्यवसायों, शिक्षाविदों और नागरिक समाज संगठनों के साथ सहयोग करने के अवसरों की तलाश की। वे साझा प्राथमिकताओं की पहचान करने, संयुक्त रणनीति विकसित करने और गंभीर मुद्दों पर सामूहिक कार्रवाई करने के लिए बहुहितधारक संवाद, गोलमेज चर्चा और कार्य समूहों में शामिल हुए। उन्होंने माना कि जलवायु परिवर्तन, सामाजिक असमानता और पर्यावरणीय गिरावट जैसी जटिल चुनौतियों से निपटने के लिए पारंपरिक सीमाओं और सिलोस से परे सहयोगात्मक दृष्टिकोण की आवश्यकता है। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने अपने वकालत प्रयासों में सहनिर्माण और सहडिजाइन के सिद्धांतों को अपनाया, जिसमें निर्णय लेने की प्रक्रिया में विभिन्न हितधारकों को शामिल किया गया और यह सुनिश्चित किया गया कि सभी हितधारकों की आवाज सुनी जाए और उनका सम्मान किया जाए। उन्होंने समावेशी और भागीदारीपूर्ण प्रक्रियाओं को सुविधाजनक बनाया, जिससे समुदायों को उनकी आवश्यकताओं और आकांक्षाओं को संबोधित करने वाले समाधानों के विकास में अपने ज्ञान, विशेषज्ञता और दृष्टिकोण का योगदान करने के लिए सशक्त बनाया गया। उन्होंने अपने सहयोग में विश्वास बनाने, संवाद को बढ़ावा देने और आपसी सम्मान को बढ़ावा देने के महत्व को पहचाना। इसके अतिरिक्त मोंटगोमरी परिवार ने अपने वकालत कार्य में नवाचार और रचनात्मकता को बढ़ावा देने के महत्व को पहचाना। उन्होंने नवाचार के आवश्यक तत्वों के रूप में प्रयोग, जोखिम लेने और विफलता से सीखने को प्रोत्साहित किया। उन्होंने जटिल चुनौतियों से निपटने और सकारात्मक बदलाव लाने के साधन के रूप में रचनात्मकता, उद्यमिता और सामाजिक नवाचार को बढ़ावा देने वाली पहल का समर्थन किया। उन्होंने नई प्रौद्योगिकियों, व्यवसाय मॉडल और दृष्टिकोणों को अपनाया जिनमें मौजूदा प्रणालियों को बाधित करने और परिवर्तनकारी प्रभाव पैदा करने की क्षमता थी। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार वकालत और सक्रियता की अपनी विरासत को आगे बढ़ाने के लिए क्षमता निर्माण और भविष्य के नेताओं को सशक्त बनाने के लिए प्रतिबद्ध रहा। उन्होंने मेंटरशिप कार्यक्रमों, नेतृत्व विकास पहलों और युवा सहभागिता गतिविधियों में निवेश किया, जिसने परिवर्तनकर्ताओं की अगली पीढ़ी का पोषण किया और उन्हें सामाजिक और पर्यावरणीय न्याय के लिए प्रभावी वकील बनने के लिए आवश्यक कौशल, ज्ञान और मूल्यों से सुसज्जित किया। उन्होंने माना कि दूसरों को सशक्त बनाना उनके प्रभाव को बनाए रखने और यह सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक है कि आने वाले वर्षों में उनके वकालत के प्रयास फल देते रहें। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार ने अपनी वकालत यात्रा जारी रखी, वे ईमानदारी, करुणा और एकजुटता के अपने मूल्यों द्वारा निर्देशित रहे। वे समझते थे कि सार्थक परिवर्तन लाने के लिए सहयोग, नवाचार और सशक्तिकरण की आवश्यकता है। वे सकारात्मक परिवर्तन की संभावना के बारे में आशावादी और आशावादी बने रहे और दूसरों को अधिक न्यायसंगत, न्यायसंगत और टिकाऊ दुनिया की अपनी खोज में शामिल होने के लिए प्रेरित करते रहे। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार ने अपनी वकालत यात्रा जारी रखी, उन्होंने प्रणालीगत बाधाओं और संरचनात्मक असमानताओं को संबोधित करने के महत्व को भी पहचाना जो अन्याय को कायम रखते थे और प्रगति में बाधा डालते थे। उन्होंने प्रणालीगत नस्लवाद, भेदभाव और उत्पीड़न के सभी रूपों को खत्म करने के लिए सक्रिय रूप से काम किया। उन्होंने नस्लीय और सामाजिक न्याय, समानता और समावेशन को बढ़ावा देने वाली नीतियों और पहलों की वकालत की। उन्होंने आपराधिक न्याय प्रणालियों में सुधार, नस्लीय प्रोफाइलिंग और पुलिस क्रूरता को खत्म करने और शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, आवास और रोजगार तक पहुंच में असमानताओं को दूर करने के प्रयासों का समर्थन किया। उन्होंने सरकार, व्यवसाय और शिक्षा सहित समाज के सभी क्षेत्रों में विविधता, समानता और समावेशन को भी बढ़ावा दिया।
इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने सामाजिक न्याय के मुद्दों की अंतरसंबद्धता और असमानता और अन्याय को संबोधित करने के लिए समग्र दृष्टिकोण की आवश्यकता को पहचाना। उन्होंने उन आंदोलनों और पहलों का समर्थन किया जो महिलाओं, एलजीबीटीक्यू व्यक्तियों, विकलांग लोगों, अप्रवासियों, शरणार्थियों और स्वदेशी लोगों सहित हाशिए पर और उत्पीड़ित समुदायों के अधिकारों और सम्मान की वकालत करते थे। उन्होंने समझा कि सामाजिक न्याय को आगे बढ़ाने के लिए समाज के भीतर विभिन्न समूहों के सामने आने वाली अनूठी चुनौतियों और अनुभवों को पहचानने और उनका समाधान करने की आवश्यकता है। इसके अतिरिक्त मोंटगोमरी परिवार ने उन नीतियों और पहलों की वकालत की जो सभी लोगों के लिए आर्थिक न्याय और सशक्तिकरण को बढ़ावा देते हैं। उन्होंने आय असमानता को दूर करने, उचित वेतन और श्रम अधिकारों को बढ़ावा देने और हाशिए पर और वंचित समुदायों के लिए समावेशी आर्थिक अवसर बनाने के प्रयासों का समर्थन किया। उन्होंने उन नीतियों की वकालत की जो किफायती आवास, स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा और सामाजिक सेवाओं तक पहुंच को बढ़ावा देती हैं, साथ ही उन पहलों की भी वकालत करती हैं जो खाद्य असुरक्षा, गरीबी और बेघरता को संबोधित करती हैं। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने सामाजिक न्याय को आगे बढ़ाने में जमीनी स्तर पर आयोजन और सामुदायिक सशक्तिकरण के महत्व को पहचाना। उन्होंने जमीनी स्तर के आंदोलनों, समुदाय आधारित संगठनों और जमीनी स्तर के नेताओं का समर्थन किया जो प्रणालीगत अन्याय को दूर करने और जमीन से शक्ति का निर्माण करने के लिए काम कर रहे थे। उन्होंने जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं और आयोजकों को संसाधन, प्रशिक्षण और सहायता प्रदान की, उन्हें अपने अधिकारों और हितों की वकालत करने और सामूहिक कार्रवाई के लिए अपने समुदायों को संगठित करने के लिए सशक्त बनाया। जैसे ही मोंटगोमरी परिवार ने सामाजिक न्याय के लिए अपने वकालत के प्रयासों को जारी रखा, वे सत्ता संरचनाओं को चुनौती देने, हाशिए पर पड़ी आवाजों को बढ़ाने और प्रणालीगत परिवर्तन लाने के लिए प्रतिबद्ध रहे। उन्होंने समझा कि सामाजिक न्याय को आगे बढ़ाने के लिए व्यक्तिगत और सामूहिक कार्रवाई दोनों की आवश्यकता है और वे सभी के लिए एक अधिक न्यायसंगत, न्यायसंगत और समावेशी दुनिया के निर्माण के लिए समर्पित रहे। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार ने सामाजिक न्याय के लिए अपने वकालत के प्रयासों को जारी रखा, उन्होंने ऐतिहासिक अन्याय और आघात से प्रभावित समुदायों में संवाद, मेलमिलाप और उपचार को बढ़ावा देने के महत्व को भी पहचाना। उन्होंने उपनिवेशवाद, गुलामी, नरसंहार और उत्पीड़न के अन्य रूपों सहित ऐतिहासिक अन्यायों को स्वीकार करने और संबोधित करने के प्रयासों का सक्रिय रूप से समर्थन किया। उन्होंने सच्चाई और सुलह प्रक्रियाओं की वकालत की, जिससे समुदायों को अपने अतीत की दर्दनाक सच्चाइयों का सामना करने, जो नुकसान हुआ है उसे स्वीकार करने और उपचार और सुलह की दिशा में काम करने की अनुमति मिली। उन्होंने उन पहलों का समर्थन किया जिन्होंने विभिन्न समूहों के बीच संवाद, समझ और सहानुभूति को बढ़ावा दिया, एक अधिक न्यायपूर्ण और न्यायसंगत समाज बनाने के लिए साझा मानवता और सामूहिक जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा दिया। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने मेलमिलाप और उपचार की प्रक्रिया में अन्याय से बचे लोगों और पीड़ितों की आवाज और अनुभवों को केंद्रित करने के महत्व को पहचाना। उन्होंने उन पहलों का समर्थन किया जो जीवित बचे लोगों को अपनी कहानियां साझा करने, अपना दर्द और गुस्सा व्यक्त करने और पिछली गलतियों के लिए जवाबदेही और न्याय मांगने के लिए मंच प्रदान करते हैं। उन्होंने ऐसी नीतियों की वकालत की जो ऐतिहासिक अन्याय के पीड़ितों को मुआवजा और क्षतिपूर्ति प्रदान करती थी, जो नुकसान हुआ था उसे स्वीकार करती थी और जो पीड़ित थे उन्हें ठोस सहायता प्रदान करती थी। इसके अतिरिक्त मोंटगोमरी परिवार ने आघात और हिंसा से प्रभावित समुदायों में उपचार और लचीलेपन को बढ़ावा देने के प्रयासों का समर्थन किया। उन्होंने उन पहलों का समर्थन किया जो आघात का अनुभव करने वाले व्यक्तियों और समुदायों को मानसिक स्वास्थ्य सहायता, परामर्श और मनोसामाजिक सहायता के अन्य रूप प्रदान करते थे। उन्होंने ऐसी नीतियों की वकालत की जो हिंसा और आघात के मूल कारणों को संबोधित करती हैं, जिनमें गरीबी, असमानता, भेदभाव और सामाजिक बहिष्कार शामिल हैं, साथ ही ऐसी पहल भी शामिल हैं जो समुदाय के नेतृत्व वाले उपचार और लचीलापन निर्माण प्रयासों को बढ़ावा देती हैं।
इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने विभिन्न पृष्ठभूमि और अनुभवों के लोगों के बीच सहानुभूति, करुणा और एकजुटता को बढ़ावा देने के महत्व को पहचाना। उन्होंने उन पहलों का समर्थन किया जो अंतरसांस्कृतिक संवाद, सहानुभूति निर्माण और संघर्ष समाधान कौशल को बढ़ावा देते हैं, जिससे विविध समुदायों में समझ और सहयोग की संस्कृति को बढ़ावा मिलता है। उन्होंने उन नीतियों की वकालत की जो विविधता, बहुसंस्कृतिवाद और समावेशिता को बढ़ावा देती हैं, साथ ही उन पहलों की भी वकालत करती हैं जो समाज में रूढ़िवादिता, पूर्वाग्रह और भेदभाव को चुनौती देती हैं। चूँकि मॉन्टगोमरी परिवार ने मेलमिलाप और उपचार के लिए अपने वकालत के प्रयासों को जारी रखा, वे सभी के लिए एक अधिक न्यायपूर्ण, न्यायसंगत और दयालु दुनिया बनाने के लिए प्रतिबद्ध रहे। वे समझते थे कि विश्वास बनाने, रिश्तों को सुधारने और अधिक शांतिपूर्ण और टिकाऊ भविष्य की नींव बनाने के लिए सुलह और उपचार आवश्यक थे। और चूँकि वे आशावाद और दृढ़ संकल्प के साथ भविष्य की ओर देख रहे थे, उन्हें आशा थी कि उनके प्रयास एक ऐसी दुनिया बनाने में योगदान देंगे जहाँ सभी लोग सम्मान, समानता और सम्मान के साथ रह सकें। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार ने अपने वकालत के प्रयासों को जारी रखा, उन्होंने एक जीवंत और समावेशी समाज के आवश्यक स्तंभों के रूप में नागरिक जुड़ाव और भागीदारी लोकतंत्र को बढ़ावा देने के महत्व को भी पहचाना। उन्होंने व्यक्तियों और समुदायों को लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं में भाग लेने, अपने अधिकारों का प्रयोग करने और उनके हितों की वकालत करने के लिए सशक्त बनाने के लिए सक्रिय रूप से काम किया। उन्होंने मतदाता पंजीकरण, शिक्षा और मतदान को बढ़ावा देने वाली पहलों के साथ साथ राजनीतिक भागीदारी में बाधाओं को दूर करने और यह सुनिश्चित करने के प्रयासों का समर्थन किया कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया में सभी आवाजें सुनी गईं। उन्होंने उन नीतियों की वकालत की जो सरकार में पारदर्शिता, जवाबदेही और अखंडता को बढ़ावा देती हैं, साथ ही उन पहलों की भी वकालत करती हैं जो लोकतांत्रिक संस्थानों को मजबूत करती हैं और नागरिक शिक्षा और सहभागिता को बढ़ावा देती हैं। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने विभिन्न राजनीतिक, सामाजिक और वैचारिक दृष्टिकोणों के बीच पुल बनाने और संवाद को बढ़ावा देने के महत्व को पहचाना। उन्होंने उन पहलों का समर्थन किया जो विविध दृष्टिकोण वाले लोगों के बीच नागरिक प्रवचन, रचनात्मक बहस और सम्मानजनक संवाद को बढ़ावा देते हैं, समाज में सहिष्णुता, समझ और सहयोग की संस्कृति को बढ़ावा देते हैं। उन्होंने उन नीतियों की वकालत की जो निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में द्विदलीयता, सहयोग और समझौते को बढ़ावा देती हैं, साथ ही उन पहलों की वकालत करती हैं जो सभी स्तरों पर शासन और निर्णय लेने में नागरिक भागीदारी को बढ़ावा देती हैं। इसके अतिरिक्त मोंटगोमरी परिवार ने मीडिया साक्षरता और आलोचनात्मक सोच कौशल को बढ़ावा देने के प्रयासों का समर्थन किया, लोगों को सूचना युग की जटिलताओं से निपटने और तथ्य को कल्पना से अलग करने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल से लैस किया। उन्होंने उन नीतियों की वकालत की जो मीडिया विविधता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और सूचना तक पहुँच को बढ़ावा देती हैं, साथ ही जिम्मेदार पत्रकारिता, डिजिटल नागरिकता और प्रौद्योगिकी के नैतिक उपयोग को बढ़ावा देने वाली पहल की भी वकालत की। उन्होंने यह सुनिश्चित करने के महत्व को पहचानते हुए कि लोगों को सूचित निर्णय लेने के लिए सटीक और विश्वसनीय जानकारी तक पहुँच हो, दुष्प्रचार, गलत सूचना और प्रचार से निपटने के प्रयासों का भी समर्थन किया। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने नागरिक और राजनीतिक जीवन में युवा जुड़ाव और नेतृत्व को बढ़ावा देने के महत्व को पहचाना। उन्होंने उन पहलों का समर्थन किया जो युवाओं को निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में भाग लेने, उनके हितों की वकालत करने और सकारात्मक सामाजिक परिवर्तन में योगदान करने के अवसर प्रदान करती हैं। उन्होंने उन नीतियों की वकालत की जो युवाओं के प्रतिनिधित्व, सशक्तिकरण और शासन में समावेशन को बढ़ावा देती हैं, साथ ही ऐसी पहल की जो युवाओं को सक्रिय और जिम्मेदार नागरिक बनने के लिए आवश्यक कौशल, ज्ञान और संसाधन प्रदान करती हैं।
चूँकि मोंटगोमरी परिवार ने नागरिक सहभागिता और सहभागी लोकतंत्र के लिए अपने वकालत के प्रयासों को जारी रखा, वे एक अधिक समावेशी, उत्तरदायी और जवाबदेह समाज के निर्माण के लिए प्रतिबद्ध रहे। वे समझते थे कि लोकतंत्र केवल शासन की एक प्रणाली नहीं है, बल्कि जीवन का एक तरीका है जिसमें समाज के सभी सदस्यों की सक्रिय भागीदारी और भागीदारी की आवश्यकता होती है। और चूँकि वे आशावाद और दृढ़ संकल्प के साथ भविष्य की ओर देख रहे थे, उन्हें आशा थी कि उनके प्रयास एक ऐसी दुनिया बनाने में योगदान देंगे जहाँ सभी लोग लोकतांत्रिक प्रक्रिया में पूरी तरह से भाग ले सकें और अपनी नीति को आकार देने में अपनी आवाज उठा सकें। नाजुक बॉन्ड्स, एक best online earning लकी प्रॉमिस कहानी। अगले एपिसोड में दिलचस्प कहानी। क्रमशः prosperous team. Sponsored by Om Promise School. Supported by Lucky Software. Directed by Prosperous Project.